आपने थंबनेल बिल्कुल सही देखा है, दस हज़ार से किस तरीके से हम एक लाख, दो लाख, चार लाख, उसका कोई सीमा नहीं होगा, आप इतना ज़्यादा कर सकते हैं। बशर्ते मैं कुछ आज बातें बताऊंगा, उनको आपको सुनना है। वीडियो खत्म होने के बाद पल भर के लिए खुद सोच के देखिएगा मैंने क्या कहा है और सच में ये पॉसिबल आपको होता हुआ नजर आएगा। ये कोई Strategy है क्या चार्ट पे बनने वाला, इस टाइम फ्रेम पे काम नहीं। सुनिए ध्यान से, आपका ट्रेडिंग का जो मानसिकता है, जो साइकोलॉजी है, पूरी तरीके से बदल जाएगा आज के बाद से, अगर इस वीडियो को आपने पूरा देख लिया तो। आप जब ट्रेडिंग करने आते हैं तो सबसे पहले आप रोज कुछ ना कुछ गलती करते हैं, क्योंकि आप नए हैं, बहुत स्वाभाविक है, बहुत लाजमी है। उन गलतियों के बारे में सबसे पहले बात करेंगे और फिर उसको क्या करना चाहिए, किस तरीके से आपको सोचना चाहिए, उस पर हम बात करेंगे। आप एक तो ओवर ट्रेड कर देते हैं, आप टारगेट आपके बड़े होते हैं, कैपिटल कम होता है, टारगेट बड़े होते हैं, तो ये सबसे पहला प्रॉब्लम है। आपके टारगेट होते हैं बड़े, कैपिटल होता है कम। आपने इन्वेस्ट किया है पाँच हज़ार, आपको पाँच हज़ार में आपको दो हज़ार प्रॉफिट चाहिए, जो नहीं संभव है। अब दो हज़ार नहीं मिलते तो आप क्या करते, पांच ट्रेड लेते, कोई दस ट्रेड। एक तो एक महाशय ने मेरे चैनल पे कमेंट किया था कि सर आज तो मेरा नुकसान तो सिर्फ तेरह सौ का हुआ, लेकिन कुल मिला के आज मेरा टोटल नुकसान हुआ है चार हज़ार, क्योंकि मैंने बाकी के मेरे ब्रोकरेज चार्जेस गए, मतलब उसने इतना ट्रेड लिया था। अब आपको क्या करना चाहिए, यहाँ से मैं शुरू करता हूँ ये कहानी। आप समझने की कोशिश करिए कि मैं ऐसा बोल रहा हूँ तो इसके पीछे का लॉजिक क्या है। आप जब कोई ट्रेड लेते हैं ना दिन में, तो आप देखेंगे कि शुरुआत का नौ में दस में से नौ ट्रेड ना आपके सफल होते हैं, या दस में से आठ ट्रेड आपके सफल होते हैं, वो परफेक्ट निकलते हैं। उसके बहुत सारे रीजंस हैं। एक तो आपके पहले दिन की जो एक आपकी तैयारी होती है, दिमाग आपका फ्रेश होता है, फिर आप ट्रेड लेते हैं और आप दस में से नौ ट्रेड आपके सफल हो जाते हैं। ऐसा होता ही होता है मैक्सिमम सबके साथ, चाहे वो व्यक्ति नया हो या पुराना हो, कोई भी हो, उसके साथ ये होता ही है, मैक्सिमम होता है। अब आपके दिमाग में क्या होना चाहिए, देखिए अब मैं जो बोलने वाला हूँ उसको ध्यान से सुनिए। दस परसेंट से आगे, अब यहाँ पे परसेंट के हिसाब की बातें हो रही है, यहाँ पे आप कितना कैपिटल पे कितना कमा रहे हैं हम उसके बारे में नहीं बात कर रहे। मान लेते हैं आपने एक पाँच हजार का एक लॉट लिया है, चाहे उसमें एक लॉट आए, चार लॉट आए, दस लॉट आए, जो भी आए, आपका कैपिटल इस्तेमाल हो रहा है पाँच हजार। अब पाँच हजार पे आपकी कमाई कितनी होनी चाहिए मैं आपको बता देता हूँ। पाँच हजार में अगर आपने ट्रेड ले लिया, पाँच हजार उसकी कीमत है, प्रीमियम कौन सा भी हो, और मान लीजिए आपने उसमें एक लॉट, एक लॉट से काम कर रहे हैं, तो कम से कम अगर मैं देख के चलूँ तो एक सौ साठ, एक सौ सत्तर का एक प्रीमियम अगर आप ले लेते हैं तीस क्वांटिटी के साथ बैंक निफ्टी में, तो उसकी कीमत हम मान लेते हैं पाँच हज़ार के आसपास पड़ता है।
आपके ट्रेड लेने के बाद जब आपको मुनाफा यहाँ पे कम से कम साढ़े पाँच सौ अगर दिखाता है, ये साढ़े पाँच सौ क्यों? क्योंकि पचास रुपये मान लेते हैं हम हमारा ब्रोकरेज चार्ज है, उसको भी हम इसमें गिनती कर लेते हैं। तो पाँच हज़ार से आपने शुरू किया है और आपका पहला ट्रेड आपने पाँच हज़ार रुपये पंच कर दिया है और वो आपकी कमाई दिखा रहा है पाँच हज़ार पचास रुपये। आपको यहाँ पे किसी भी हाल में एग्जिट करना ही करना है। क्यों करना है? क्योंकि ये हो गया आपका दस प्रतिशत। मत बढ़िए इसके आगे। यहाँ पे आप ये मत देखिए कि आपका, आपने जो ट्रेड लिया है वो आपको और कितना दे सकता था। अब इसका उल्टा करते हैं, अगर आपने ट्रेड लिया है और वो आपका प्रॉफिट प्रॉफिट दिखा, माइनस दिखा रहा है पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ, आप यहाँ से एग्जिट हो जाइए। और एक याद रखिएगा, ये आपके दिन का पहला ट्रेड होगा और ये आपके दिन का आखिरी ट्रेड होगा। मतलब कुल मिला के आप एक दिन में अगर हम सिर्फ कमाई की बात करते हैं तो आपकी कमाई यहाँ पे होनी चाहिए सिर्फ और सिर्फ दस प्रतिशत, और दिन में आपको कोई ट्रेड नहीं लेना है। पहला ट्रेड आपने लिया, दस परसेंट आपको मुनाफा हो गया, बंद करिए अपने सिस्टम को, भाग जाइए वहां से, उस जगह से दूर रहिए। अगर आप कंप्यूटर पे काम करते हैं, लैपटॉप पे काम करते हैं तो दूर रहिए उससे। अगर आप मोबाइल पे करते हैं तो पूरी भरसक कोशिश करिए कि एक बार अगर आपको दस परसेंट मिल गया, आपके कैपिटल इस्तेमाल जितना किया उसके, और फिर आप उसको शुरू नहीं करेंगे। अब आते हिसाब पे, पाँच सौ रुपये का हिसाब हम मान लेते हैं, महीने में मान लेते हैं बाईस दिन है, बाईस दिन है, बाईस दिन में हम सफल ट्रेड पंद्रह मान लेते हैं, सफल ट्रेड पंद्रह मानते हैं, और आपका कैपिटल आपके पास, मैं मान लेता हूं आपके पास पांच हजार है, आप कितना भी लगाइए, आप वो आपकी वो आपका आउटलुक है। मैं मान के चलता हूं आपके पास पांच हजार ही है और दिन में आप एक ही ट्रेड लेने वाले हैं। पहला वाला ट्रेड लेंगे, उसमें अगर 500 आपको 10% मिल गया आप मार्केट से बाहर निकल जाएंगे, और अगर आपको 500 नुकसान पड़ गया आप मार्केट से बाहर निकल जाएंगे, आप और ट्रेड नहीं करेंगे। अब हिसाब हम करते हैं कि 22 ट्रेड में 7 ट्रेड को हमने दे दिए नुकसान के चरणों में, फिर भी हमारे पास 15 हमारे फायदे वाला है। तो फायदे वाला होने के बाद यहाँ पे आपके पास कितना बन जाता है, आप थोड़ा हिसाब करके देखिएगा। तो हिसाब करने से हमारा यहाँ पे कितना आता है, माफ कीजिएगा मैं थोड़ा हिसाब इसको ठीक से कर लेता हूँ। 500 इंटू फिफ्टीन आपको करना है, ठीक है। तो आप जैसे देखेंगे कि आप ये करने जाते हैं तो आपका कुल यहाँ पे रुपए हो जाता है साढ़े सात हजार। साढ़े सात हजार कोई कम रकम नहीं है मेरे दोस्त, कम रकम नहीं है, साढ़े सात हजार रुपए। और मैं जो बोल रहा हूँ उसको आप विश्वास करिए, पहला ट्रेड आपका ज्यादा से ज्यादा सही होता है। आप खुद भी एक बार चेक करके देखिए ना, आप शायद दिन में पांच ट्रेड लेते होंगे, दस ट्रेड लेते होंगे, चार ट्रेड लेते होंगे, ज्यादा पैसे कमाने के चक्कर में। लेकिन आप नोट करिएगा, पहला ट्रेड आपका हमेशा फायदेमंद होता है और वो दस परसेंट दे के ही जाता है। आप अगर आउट ऑफ द मनी काम कर रहे हैं, अगर तीन हजार रुपए आपको अगर लग रहा है कीमत, तो आपको ट्रेड लेने के बाद ना तुरंत आपको तीन सौ रुपए दिखा भी देता है प्रॉफिट में, निकल जाइए बाहर वहां से। अगर आप दस हजार रुपए कैपिटल इस्तेमाल करते तो देखेंगे कि आपका हजार रुपए तुरंत दिखा देता है जैसे आप ट्रेड लेते हैं, निकल जाइए बाहर। और कैलकुलेशन मैंने आपको पाँच सौ के हिसाब से करके दिखाया कि बाईस दिन ट्रेड होता है, बाईस दिन में पंद्रह दिन, मैं आठ दिन का, सात दिन का मैं नुकसान लेके चल रहा हूं, उसके बावजूद भी बाईस दिन में आप पंद्रह दिन भी अगर, अगर आप दस परसेंट कमाते हैं तो आपका यहाँ पे कैपिटल हो जाता है साढ़े सात हजार रुपए। एक महीने की बात कर रहा हूं मैं। आपका, आप कितने लाए थे घर से? पांच हजार रुपए। अब आपका कितना हो गया है? साढ़े सात हजार रुपए। कितना फायदा है? मतलब आप जो लेके आए थे फिर भी आपका ढाई हजार का फायदा है, निकाल दीजिए। अब आपको करना क्या है मैं आपको वो बता रहा हूं, आप उसको निकाल देना है। साढ़े सात हजार को निकाल दीजिए डीमैट अकाउंट से, पांच हजार को रहने दीजिए। अब इस पांच हजार में आपका जो भी प्रॉफिट बनता जाएगा, मान लीजिए आज एक अगस्त है, आज एक अगस्त से मान लीजिए और एक सितंबर तक आपको काम करना है और आपका डीमैट अकाउंट से साढ़े सात हजार जो, जो बना है आपका उसको निकाल देंगे। अब एक सितंबर को फिर से आपके पास पांच हजार ही रह गया है। अब क्या करना है आपको, आप जो घर से पैसा लाए थे उसको आपने निकाल दिया है, अब इस पांच हजार को बढ़ाना है, क्योंकि हम तो सिर्फ हर रोज पांच सौ का प्रॉफिट तो नहीं लेंगे, पांच सौ का मतलब यहाँ पे दस परसेंट से है। अब इस पांच हजार को पूरे एक महीने फिर उसी हिसाब से काम करिए, आपको इसमें थोड़े बहुत आ, नियम पालन करना पड़ेगा। वो क्या नियम है पता है आपको? सबसे पहले आप इन द मनी में काम करना शुरू करिए। एक लॉट लीजिए ना, एक लॉट थर्टी क्वांटिटी, अगर बैंक निफ्टी में काम कर रहे हैं ना तो थर्टी क्वांटिटी के साथ करिए, कोई दिक्कत नहीं है। निफ्टी में काम कर रहे हैं तो फिर एक लॉट के साथ काम करिए, फिफ्टी क्वांटिटी के साथ, कोई बुराई नहीं उसमें। लेकिन आप एक ही लॉट से काम करिए और आप इन द मनी में ही काम करिए, आप उसमें छेड़छाड़ मत करिए। आज कुछ लोग क्या करते पता है, आज ओटीएम में काम करेंगे, कल इन द मनी में काम करेंगे, कभी एटीएम में। आप ऐसा मत करिए, आप इन द मनी में जाइए, आपका दस परसेंट बनने में बहुत कम समय लगता है, बहुत बहुत फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में दस परसेंट बन जाता है। मन में पत्थर रखिए, मार्केट से बाहर निकलिए। यही चीज आप रेगुलर एक बार आदत आपकी अगर पड़ गई ना, अब देखिए आपने पांच हजार रुपए लेके आए थे महीने का, अब पांच हजार का आपका हो गया साढ़े सात हजार, साढ़े सात हजार में आप वहां से चले जाइए, पांच हजार दोबारा आपके पास एक सितंबर को आ गया। अब एक इस पांच हजार का फिर से साढ़े सात हजार आपका हो ही जाएगा महीने भर में। अब इसको मत निकालिए, एक सितंबर से लेके एक अक्टूबर तक पांच हजार का साढ़े सात हजार हो गया, कुल मिला के यहाँ पे कितने हो गए, सब काट कूट के भी आपके पास बारह हजार हो जाते हैं। बारह हजार एक अक्टूबर को आप देखेंगे आपका जो स्टेटमेंट है ना एक अक्टूबर का, वो आपका बारह हजार दिखाएगा। अब इस बारह हजार का आप इस्तेमाल करिए दो लॉट के लिए। पहले आप तीस क्वांटिटी कर रहे थे, अब साठ क्वांटिटी कर दीजिए उसको।
इस्तेमाल होगा दस हजार रुपए, फिर भी आपके अकाउंट में दो हजार रुपए पड़े रहेंगे, निकालना नहीं, उसको रहने दीजिए। मतलब दो महीने के अंदर जहां पे आप एक दिन में पांच सौ रुपए कमा रहे थे, ठीक दूसरे महीने में आपका वो पांच सौ रुपए हो जाता एक हजार रुपए। सिस्टम वही है, इन द मनी दस परसेंट, इन द मनी दस परसेंट, दिन में एक ट्रेड। घाटा हम खाने के लिए तैयार है, अगर पांच सौ का नुकसान हो जाता है मार्केट से बाहर हो जाएंगे। गलती से भी हम दो ट्रेड नहीं लेंगे। इसमें सबसे बड़े बड़े कौन कौन से फायदे? एक, आप बिल्कुल भी ग्रीडी नहीं होंगे, मतलब आप लालची नहीं होंगे। नंबर टू, आपका माइंड इतना स्टेबल हो जाएगा, रोज आप चेंज नहीं करेंगे, आज इन द मनी में लूं, आज एट द मनी में लूं, आज deep out of the money में लूं, नहीं, इन द मनी मतलब इन द मनी. पहला वाला स्पॉट प्राइस के ऊपर जो पहला वाला इन द मनी आता, पहला वाला ले लीजिए, बात खत्म। आपका ओवर ट्रेडिंग, ओवर ट्रेडिंग एक दिन में बंद हो जाएगा, सिर्फ एक दिन में आपने अगर दस परसेंट लेना शुरू कर दिया तो खत्म करिए। और जैसे जैसे हर महीने आपके पैसे बढ़ते जाएंगे, अब अक्टूबर में आपके पास बारह हजार थे, माफ कीजिएगा एक जोर और लगेगा, नवंबर में चले जाते हैं तो ये बारह हजार में से ये बारह हजार आप यहाँ पे निकाल दीजिए, अभी आप पाएंगे उसके बाद भी आपके अकाउंट में ढेरों ढेरों रुपए। अब आपकी मर्जी आप उसको कैसे हैंडल करते हैं। बस याद रखिए हर महीने आपको एक एक लॉट बढ़ाना है। पहले दो महीने हमने एक लॉट से काम किया, तीसरे महीने में जाके हमने दो लॉट किया है साठ क्वांटिटी की, और फिर चौथे लॉट चौथे महीने में जाइए, फिर आप नब्बे क्वांटिटी करिए, और पैसा फिर देखिए आपका किस तरीके से मल्टीपल, इसको हम कहते हैं कंपाउंड इंटरेस्ट, लगातार बढ़ते जाता है। सिस्टम वैल्यू वही है, बस नजरिया बदलने की बातें हैं। हम मार्केट को कुबेर का खजाना समझते हैं और वाकई में वो है भी, लेकिन आप एक दिन में लेने की कोशिश करेंगे ना तो आपके जेब से तो जाएगा ही, वो दुनिया आपका लूटा के चला जाएगा। तो शेयर मार्केट क्या कहता है आपसे? आपसे कहता है कि मैं तुम्हें पैसे देने के लिए राजी हूं, पहले कुछ नियम तो बना लो मेरे भाई। ये आपको शेयर मार्केट कहता है। पर आपका बड़ा प्रॉब्लम है कि आप नियम बनाते जरूर है, इसमें कोई दो राय नहीं है, पर वो नियम आप रोज बनाते हैं और रोज नया बनाते हैं। तो इस नएपन को आप दूर करिए, एक नियम बना लीजिए, एक दिन में दस परसेंट का मुनाफा या दस परसेंट का घाटा, मैं मार्केट से बाहर, मुझे नहीं चाहिए इससे ज्यादा। और इसी को आप फिर लगातार ट्रेड करिए। देखिए मान लेते हैं आपने पहला ट्रेड लिया है और आपका दस परसेंट का नुकसान हो गया है, गारंटी आप नहीं दे सकते, आप दूसरा ट्रेड लेने जाएंगे आपका फिर से नुकसान हो सकता है। तो जहां पे आपका एक दिन में दस परसेंट नुकसान के साथ आप बाहर निकल सकते थे, आप वहां पे मार्केट को बीस परसेंट नुकसान देके जा रहे हैं। इसलिए आपको एक ही ट्रेड लेना है, वो फायदा हो या नुकसान हो, निकल जाइए मार्केट से। हाँ, तकलीफ जरूर होगी क्योंकि आपको आदत पड़ गया है मार्केट में बहुत देर रहने की, हर जगह ट्रेड ढूंढने की, कॉल और पुट को। तो हो सकता है शुरुआत में थोड़ा दिक्कत हो, लेकिन मेरा दावा है।
छह महीने के अंदर आप बहुत बड़े प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन जाएंगे। पैसों के मामले से तो बनेंगे ही, सबसे बड़ा आपका फायदा होगा, आपकी साइकोलॉजी इतनी मजबूत हो जाएगी, आपको कोई हिला नहीं सकता फिर वहां से। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपसे मैं अगले वीडियो में मिलता हूं, तब तक के लिए जय हिंद।